क्या लिखा है लेफ्ट में? Just. बड़ा सिंपल सा फंडा है। Just Now बात करता है सिंपल पास्ट में हमेशा, और Just बात करता है प्रेजेंट परफेक्ट में हमेशा। यानी हमारे बच्चे को बस ये देखना है कि सेंटेंस में अगर हैज have third form है तो क्या लगेगा, और अगर सेंटेंस में सेकंड फॉर्म है तो क्या लगेगा। बस इतनी सी बात है। बच्चे कंफ्यूज क्यों हो जाते हैं? क्योंकि दोनों काफी सिमिलर हैं, देखने में मिलते जुलते हैं, ध्यान नहीं जाता एकदम से कि Just लिखा है या Just Now. Just जो है वो अभी की बात करता है और Just Now पहले की बात करता है, जिसमें बच्चे को उल्टी फीलिंग आ रही है। नाउ में बच्चे को लगता है अभी की बात होनी चाहिए, जबकि नाउ में बात कहाँ हो रही है? पहले की। तो इसलिए ये रूल पेपर में आता है, क्योंकि बच्चे को कंफ्यूज करना आसान होता है। तो जहां भी Just Now आएगा बिल्कुल सिंपल पास्ट, और जहां Just आ जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट। एग्जाम्पल से देख लो। पहला क्वेश्चन क्या दिख रहा है? He has arrived just now. Has arrived तो ठीक है, पर Just के साथ नाउ नहीं होना चाहिए। Second, he had walked out on his wife just like that. Just के साथ प्रेजेंट परफेक्ट होना चाहिए, लगा क्या दिया? हैड वॉक्ड। करेंगे क्या? हैज वॉक्ड। समझ रहे हैं?